और है आज हम को हम आपको जगजीत रीपर के आरपीम की सेटिंग की बारे में समझाएंगे के कैसे इस त्रेशर की सेटिंग करके आप अपने ट्रेक्टर को असानी से चला सकती हैं आपको मालूम है कि जो ट्रेक्टर है वह लग-Δर ताइप के हैं जाउंडियर है महिंद्रा सव्राज प्रित है और और भी कई है लग्लग बेट में इनकी पीडियू के चकर जो होते हैं वो सब के अलग अलग होते हैं इसलिए रिपे माद्रिह के आर्प्यंध श्रीक्ट्र के यहार फिर मैंच करके फिर आपका असानी से चलता है आज अज हम आपको collector के आर्पियूम से कैसे मिशीन मैच करते हैं वो बताएंगे हमने इसमें ट्रेक्टर का मुद्दा ही हदं हमकर दीया है हमने पीडियों के चक्कर ले लिए हैं कि पीडियों के चक्कर से उसके बाद हमने एक चार्ट मना दिया जिससे हम आपको अपने हमारे रीपर की सेटिंग आपको बताएंगे पहले हम रीपर के ट्रेक्टर के आर्पिम देखते हैं हमारे ट्रेक्टर को पहले स्टार्ट करके इसका पीटियो वाला गेर लगा लेंगे पीटियो वाला गेर लगाके इसकी रेश हम 17-800 पर कर लेंगे नॉर्मल ट्राइटर जो होता है वो 1700 रेस पे चलता है यह रीपर जो ट्राइटर के आर्पित में वो 1700 रेस पे होगे अब इसके पीडियो के चकर चेक करते हैं इसकी पीडियो के चकर चेक करने के लिए हमाने यह पुली वाला गेर है वो लगा दिया यहां पर आर्पियमीटर लगाएंगे ऐसे यह 387 आठासी इसके पीडियो के चकर आगे हुआ है अब ट्रेक्टर का मुद्दा हो गया खतम हमने हरप हर का 지हरो जो भी ट्राइक्टर है उसकी सफ पीडियो के चकर नोड करने सब भ्fat कर दिया है ट्रेक्टर की पीडियों के असे सैबसे उसके बाद यह कबर उतरेगा इसका मिशीन का यह कबर को उतार के यह दो पुली यह की की पुली है और यह की पुली हैं जो गेर में हम से सभा का गेर भी बोल देते हैं यह सभा का गेर है अब लुक्त इमारे तरह पर की पुली का बता दोऊ बद्ली बहुत ही असान है इसके इस चार बोल्ट को हम लुज करके हमारी पुली कहीं इस निकला दिया यह अभी हम आपको कर के दिखाते हैं इसकी पहले बेल्ट उतार दी जाएगी उसके बाद ये चार बोर्ट खुल जाएंगे इस तरहें से तीनों बेल्ट उतर जाएंगी और ये चारों नट निकाल के ये बुश टाइप उली है इसका बुश फ्री हो जाएगा और ये निकल जाएगी और क्याला भाई ये पहला शेंगा वीडियो बनो रहे हुं मेर लिपके ये पुली बिल्कुल फ्री होगी दूसरी तरफ नट लगा के हम लिगा दिया ये पुली बुश ऐसे असानी से पुली निकल जाएगी तो उसके बाद हमारा एक चार्ट है जो हम आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मेंशन भी कर देंगे उस चार्ट से हिसी है इस इसाफ से बना होगा हमारी पुली बनी होगी ट्रेक्टर की पीड़्ों के इसाफ से यह और यह बड़ी को पीछे वादी होगी वह पीछे चोटी पुली ड़ेगी अब पुली ऐसे ही डल जाती है मालों इसके तीनसो नब्भे चक्क्राइए ते उसके इसाफ से कलकुलेशन करेंगे जो इस पे पुली पुली ऐसे ही लग जाएगी आप पुली लगा के दिखा दो एक बार इसकी जो कट रहा है उसकी सेटिंग करके आप पुली ऐसे अंदर चली जाएगी उसके बाद बोल्ट चारों टाइट हो जाएंगे इसके बाद बैट चरकर आप नीचे डिस्क्रिप्शन में जो भी हम आप हमारी मिशीन के चकर सेट कर सकते हैं दन्यबाद जी